नमस्कार सातियों जै सिरी क्रिष्णा जो सुबासित हम पढ़ रहे हैं उनकी नेक्स्ट कड़ी के अंत्रगते प्रिय वाक्य प्रदानेन स्वर्वे तुस्यंति जन्तवे तस्मात देव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता जो सुक्तिसोव रूप है वो आपको अंत में दिख चरण होते हैं और अपना जो सुक्तिसोव रूप होता है वो लगभग चतोर्थ चरण बनता है लेकिन सुक्ति सिर्फ अकेले चरण से याद नहीं हो सकती पूरे पद्यान से यानि जिस पर वो खड़ी हुई रहती है वो आधार हमें आना चाहिए तो देखिए प्रिय वाक्य प्रदाने ने प्रिय अच्छे वाक्य बात या वचन अच्छे वचन बोलने पर प्रदाने ने प्रदान करने पर या बोलने पर सर्वे सभी सर्वे सभी तुस्यंती संतोष्ट होते हैं संतोष्ट होते हैं जन्तव है पुरानी तो जो प्रिथमोर्दित्य चरण है उसका एक साथ हम अर्थ लेंगे तो अर्थ हो जाएगा अपना कि अच्छे वचन बोलने पर सभी प्रानी संतोष्ट होते हैं यानि हम किसी से भी प्रेम से बात करेंगे तो वो खुस होंगे संतोष्ट रहेंगे तस्माद इसलिए तदेव उसी प्रकार से किस प्रकार से जिस प्रकार के वचन बोलने से सभी प्रकार के प्रानी संतोष्ट होते हैं उसी प्रकार से वक्तव्यम बोलना चाहिए वचने का दरिद्रता अर्थार्थ जो सुक्ति है वो कह रही है कि विदाता की अनमोल क्रति है बोलना और विदाता के दुआरा ही हमें मिला है ये स्वर्णमिम तौफा जिससे की हम बोल सकते हैं तो ये तो बगवान के दुआरा दिया गया तौफा है की हम बोल सकते हैं किसी से और जिससे भी बोलेंगे अच्छी प्रकार से बोलेंगे जिनसे वो संतोष्ट हो तो हमें ऐसे वाक्य बोलना चाहिए जिससे सभी प्रकार के प्राणी संतुष्ट रहते हैं और बगवान के द्वारा दिया गया ये जो उपहार है उसका सही से उपयोग करना चाहिए वचने का दरिद्रता दरिद्रता यानि कंजूसी अर्थार्थ वचने बोलने में का कैसी दरिद्रता कंजूसी अर्थार्थे बोलने में किसी भी प्रकार की दरिद्रता या कंजूसी नहीं होनी चाहिए हमें हर समय अच्छा बोलना चाहिए ऐसा व्यवार कभी नहीं करना चाहिए जो हमें अपने आपके लिए पसंद नहीं हो एक से दो बार इसे देखेंगे तो बड़े सरल स्लोक है लेकिन जब तक हम इनके उपर एक प्रकार की प्रोसेस नहीं करते हैं और एक्जाम में यह आ जाते हैं तो यहीं हमें कठिन लगने लगते हैं इसलिए बड़े धैरी है पूर्वक इनको समय निकाल करके देखते रहना चाहिए जय हिंद जय भारत